एक भेंट प्रेम, प्रकाश और आनन्द से भरी एक दुनिया अब इसका समय आ गया है आईए इसे कर दिखाने इशा क्रिया इस धर्ती पर उपस्तित हर व्यक्ति को आध्यात्मिक्ता की कम से कम एक बूंद प्रदान करने के आंदोलन का एक हिस्सा है एक बूंद को कोई छोटी चीज न माने एक बूंद अपने आप में एक पूरा समुत्र है यह खुद की परम शमता तक पहुचने का एक शक्तिशाली उपकरण है हमें आशा है कि इशा क्रिया के अभ्यास से आप लाभानवित होंगे वह इसे अन कई लोगों के साथ बाटेंगे भी इशा क्रिया का अर्थ है इशा मतलब स्रिष्टी का मूल यानि कि स्रिष्टी का जो स्रोत है उसे हम इशा कहते हैं मैं यूँ हाथ दिखा रहा हूँ इसलिए स्रिष्टी का स्रोत उपर होगा ऐसा सोच कर उधर मत देखिए उपर नीचे का आपको कोई अंदाजा नहीं है क्या आप जानते हैं कि इस स्रिष्टी में उपर कहा है और नीचे कहा है नहीं जानते मगर बाहर क्या है और अंदर क्या है यह आप जानते है यह शरीर अंदर से बनाया गया है यह बाहर से जरा ध्यान से देखें तो आप जान जाएंगे कि निश्चित रूप से या अंदर से ही बनाया गया है अगर इसका निर्माण भीतर से ही हुआ है तो क्या सुरिष्टी का सुरोत आपकी भीतर ही है तो इस शरीर से परे इस शरीर का निर्मान करने वाली जो बुनियादी शक्ती है उसे ही हम ईशा कहते हैं क्रिया यानि की एक इनसान दो तरह के काम कर सकता है एक है कर्म और दूसरी क्रिया कर्म यानि हम कोई काम शरीर से करें, मन का उप्योग करते हुए करें, अपनी भावनाओं का उप्योग करते हुए करें, ऐसे काम को कर्म कहते हैं, इससे हमारा भला भी हो सकता है या फिर कई तरीके की मुसिबतें भी आ सकती हैं बाहर की और जब हम शरीर से काम करते हैं, मन से काम करते हैं या भावनाओं से काम करते हैं तो इस तरह के काम से हमारा भला भी हो सकता है और उसके साथ कई तरह की समस्याइं भी आ सकती है अपनी भलाई के लिए ही आपने सारे काम शुरू किये लेकिन उसी में तो सारी मुसीबते भी आई ना अपनी भलाई के लिए ही आपने अपनी फैक्टरी खोली अब उसी के कारण बलड प्रेशर हो रहा है ना अपनी भलाई के लिए ही आपने शादी की और अब वहीं हर तरीके की चीजे हो रही है यही कर्म है क्रिया वह काम है जो अंदर की ओर किया जाता है जिस काम में हमारे शरीर, हमारे मन और हमारे भावनाओं की भागिदारी नहीं रहती ऐसे काम को हम क्रिया कहते हैं इसे हम भीतर के आयाम में ही तो कर सकते हैं न, बाहर की ओर करने की अभी संभावना नहीं है, हमारे अंदर सृष्टी का जो स्रोत विराजमान है, वह ईशा है, उसकी ओर कारेशील होना ही क्रिया है, ईशा क्रिया एक ऐसा ही छोटा सा अभ्यास है, छोटा है इसलिए ये मत होया था न, तो ऐसा मत सोचे कि छोटा है तो काम का नहीं है, ये बहुत ही छोटा सा अभ्यास है, मगर उसे सही धंग से अपने अंदर बो दें, तो ये बहुत ही शांदार धंग से बढ़ जाएगा, आप जिसकी कल्पना भी नहीं कर सकते, उस हद तक वह हमारे अंदर बढ अब सबसे जरूरी बात यह है, कि जब भी हम कोई आध्यात्मिक अभ्यास सिखाते हैं, तो आम तोर पर शरीर में कुछ बदलाव आने की गुंजाईश रहती है, हमारी शारिरिक स्थिती में ही बदलाव हो सकते हैं, अगर कोई अभ्यास इस तरह से बदलाव पैदा कर सकता है, तो उस अभ्यास को सिखाने में कई दिक्कतیں होती हैं, उसे सिखाना हो, तो उसकी तैयारी के लिए एक टीचर तैयार करने में ही बरसों लग जाते हैं, इस तरह के अभ्यास अगर बिना तैयारी के सिखाए गए तो, इसी वजह से योग के नाम पर दुनिया भर में कई तरह के सरकस चल रहे हैं। योग के नाम पर आध्यात्म के नाम पर सरकस नहीं चलना चाहिए। यो अलग-अलग तरह के गैर ज़रूरी काम नहीं होने चाहिए। इसी मकसद से हमने इशाय योग केंदर में कई कारेक्रम बनाए है। ये काम बहुत कठिन है क्योंकि आध्यात्म के नाम पर खलत काम नहीं होना चाहिए, बस इसी उदेश से यह सब किया गया। अब कुछ अभ्यास ऐसे भी हैं जिने करने से शरीर में कोई बदलाव नहीं आता, केवल अपने आध्यात्मिक आयाम को छूने के लिए भी कुछ अभ्यास है। कुछ अलग धंग से उसका प्रयोग करना है बस। आपकी सांस चल रही है, देखे, हसने से क्या होगा, देखे, चल रही है या नहीं। अभी है, लेकिन यह मत सोचे कि हमेशा रहेगे, एक दिन यह नहीं रहेगे। एक बार चेक करके देखे, चल रही है क्या, चल रही है न अब सुबह जाकते हैं, अगर सांस तब भी चल रही है, तो यह बहुत बड़ी बात है ना? अब ही भी चल रही है, रात को लेटने के बाद सुबह जगने से पहले कितने ही लोगों की, लाखों लोगों की सांस बंद हो गई आज रात, हमारी अब भी चल रही है, यह बड़ी बात है की नहीं? क्या ये छोटी बात है? बहुत बड़ी बात है कि नहीं? तो इसे हलके से न ले, सांस चल रही है या कोई मामूली बात नहीं है अब यह सांस, अंदर आई, बाहर गई, अंदर आई, बाहर गई, अंदर आई, बाहर गई अगर अगली सांस अंदर नहीं आई तो कहीं भी जाकर ढूंड़िये वो आदमी नहीं मिलेगा. आखिर कौन सी बड़ी बात हो गई? एक सांस अंदर नहीं गई बैस इतना ही. कितनी छोटी सी बात है, देखे जरा. बैस इतना ही. इतने में ही काम खत्म. सांस यूँ ही चलती रहती है लगातार. मन में विचार चल रहे हैं क्या? विचार दौड रहे हैं क्या? दौडते ही रहते हैं. सांस भी दौडती रहती है. विचार भी दौडती रहते हैं. आप जागरुक हैं? आप यह नहीं बता सकते कि किस हद तक. लेकिन किसी हद तक आप जागरुक हैं, इसलिए तो पता चलता है कि आपका अस्तित्व है आपको कैसे पता चलता है कि मैं यहां हूँ एक हद तक जागरुक रहने के कारण ही तो जरा यूँ यूँ बन गए तो कहां रहते हैं आप पता ही नहीं चलेगा यह भी पता न चलेगा कि आप हैं या नहीं कहां कि तो बात ही छोड़ दीजिए आपको कैसे पता चलता है कि मैं यहां हूँ मैं यहां बैठा हूँ जागरुकता के वज़े से सांस अपने आप चल रही है विचार खुद बखुद चल रहे है जागरुकता भी अपने आप बनी हुई है हमें कुछ भी करने की जरूरत नहीं हमें बस इन तीनों को एक साथ लाना है सांस अभी आपके अनुभव में नहीं है क्या आपको सांस के अंदर और बाहर होने का एहसास होता है क्या आपको पता चलता है सांस चल रही है, इसका आपको एहसास नहीं है आप केवल इतना जानते हैं कि हवा के नाक से होकर जाने के कारण वहां समवेदना या संसेशन होते हैं आप केवल उन समवेदनाओं को ही जानते हैं अब आपके बगल में बैठा विक्ती अगर आपको छुए तो आप उनके हाथ को नहीं जान पाते आपको केवल अपने हाथ में होने वाली समवेदनाओं ही पता चलती हैं है कि नहीं? इसी तरह हवा जा रही है, सांस हमारे अनुभाव में नहीं है उसकी कारण जो समवेदनाओं होती हैं, हमें केवल उसी का पता चलता है क्या आप जानते हैं मैं कहा हूँ? मैं कहां बैठा हूँ? जर आपने हाथ से इशारा करके बताईए अभी मैं कहां बैठा हूँ, बताईए यहीं पर तो, लेकिन ऐसा नहीं है यह प्रकाश मेरे शरीर पर पढ़ रहा है यहां से reflect होकर आपकी आँखों के अंदर जा रहा है फिर lens से गुजर कर रेचिना के उपर उल्टा चित्र बन जाता है यह सारी कहानी आपको पता है न कि कैसे चल रहा है अब मैं कहां हूँ? आपके अंदर ही हूँ मेरी बाते कहां सुनाई दे रही है आपके अंदर ही सुनाई दे रही है सारी दुनिया आपने कहां देखी? अपने अंदर ही देखी तो फिर आपने बाहर क्या देखा? आप बाहर देख नहीं सकते आप बाहर सुन नहीं सकते बाहर आप सूंग नहीं सकते छू नहीं सकते, कुछ भी नहीं आपके साथ जो भी अनुभव हुए सब आपके अंदर ही हुए बाहर का अनुभव नाम की कोई चीज हमारे लिए है ही नहीं लेकिन हमारा सारा ध्यान बाहर की ओर है अब इस ईशा क्रिया में पहली चीज है आपकी सांस इस सांस को हम योग में कूर्मनाडी कहते हैं कूर्मनाडी से मतलब है यह एक रस्सी जैसी है आपको और आपकी शरीर को बान्द कर रखने वाली रस्सी है कूर्मनाडी आपकी सांस को अगर मैं यू निकाल लूँ तो आप और शरीर अलग-अलग गिर पड़ेंगे या नहीं, यही पहला ब्रहम है, यहां दो जने हैं, लेकिन ऐसा व्यवार कर रहे हैं, मानो एक ही व्यक्ति हो, अगर मैं आपकी सांस खींच कर निकाल दूँ, तो यह शरीर यहां गिरेगा, आप कहीं और, अलग-अलग बढ जाएंगे, दो हैं, लेकिन एक होने का ड्रामा चल रहा था, इस कूर्म नाड़ी को या इस सांस को खींच कर निकालने पर, दोनों जने अलग-अलग हो जाएंगे न, फस जाएंगे न, फसेंगे या बच निकलेंगे, पता नहीं, लेकिन दो बन जाएंगे, एक होने का दि खावा करते हैं, जरा खीचने पर दो हो जाएंगे, अब इस कूर्म नाड़ी, यानि इस सांस के साथ हमें जरा सफर करना होगा, अब जब पता ही नहीं है कि वह कहां रहती है, तो उसके साथ कैसे जाएंगे, इसके लिए, उसके साथ जाने के लिए हमें करना यह है कि हमारे व विचार को आपस में जोड़ दें, दोनों को जोड़ने पर विचार जहां जाता है, वहां तक हम सांस के साथ जा सकते हैं और आ सकते हैं, लेकिन सांस के साथ विचार को जोड़ने के लिए, इन दोनों को साथ रखने के लिए, उसमें जागरुकता का समाविश करना जरूरी है अगर इन तीनों को एक साथ जूर दिया जाए तो इसे संभालना बहुत आसान हो जाएगा इसके साथ हम कौन सा विचार मिलाएं अब यह शरीर जब यह पैदा हुआ यह ऐसा नहीं था इतना छोटा था अब इतना बड़ा हो गया कैसे क्या क्या खाया आपने रोटी, चावल, दाल, समोसा सब कुछ जुड़ जुड़ कर ऐसा बन गया मैं नहीं आप सब कुछ जुड़ कर यह खाय हुए खाने का एक धेर ही है न या फिर दूसरे शब्दों में इस धर्ती की मिट्टी को लेकर ही तो हमने इसका निर्मान किया है इसे हमने इकठा किया है जिसे हम इकठा करते हैं वह हमारा हो सकता है लेकिन हम उसे मैं नहीं कह सकते ऐसे ही बात करते-करते यह घंटी यह हमेशा मेरे पास ही रहती है अगर मैं एक आएक अब सत्संग की बीच में आपसे कहूँ कि यह घंटी मेरी है तो आप सोचेंगे अरे लगता है सत्गुरू को कुछ हो गया है लेकिन सभी कहते हैं कि वे ज्यानी हैं कुछ देर और बैठ कर सुनते हैं थोड़ी देर बाद यह दि मैं कहूँ यह घंटी ही मैं हूँ तो आप सोचेंगे इस घंटी के बजने से पहले चला जाना बहतर होगा और आप पीछे से किसक जाएंगे लेकिन रोज आप यही काम करते हैं आपकी थाली में खाना आता है आप कहते हैं यह मेरा भोजन है फिर आप उसे खा लेते हैं और खाने के बाद आप कहते हैं यह मैं हूँ यह पागलपन है न? पागलपन ही है न? इतने सारे लोगों के लिए हम पागल खाना नहीं बना सकते इसलिए यूँ ही बाहर छोड़ दिया बाहर जो भोजन था उसे लेकर खाने के बाद मैं यही हूँ कहें तो यह पागलपन है की नहीं दुनिया में सभी लोग इसी तरह रहते हैं इसी लिए अगर हमारी अकल काम करे तो इस पागलपन से भी बाहर आ सकते हैं अगर हम अकल का इस्तिमाल नहीं करेंगे तो इसी में चक्कर काटते रहेंगे अकल का जरा उपयोग करके सोचेंगे कि हमें बांदने वाली चीज कौन सी है तो पता चल जाएगा न हमें बांदने वाली चीज हमारे शरीर के साथ बांदे रखने वाली चीज कौन सी है यह सांसी है इसे हम कूर्म नाड़ी कहते हैं इस रसी को पकड़े हुए अगर आप उसे बस थोड़ी जागरुकता के साथ करें तो इन दोनों में थोड़ा अंतर आ जाएगा मैं और शरीर के बीच थोड़ी दूरी आ जाएगी मैं और मन के बीच थोड़ी दूरी आ जाएगी जब मेरे और शरीर के बीच में मेरे और मन के बीच में जरा दूरी आ जाती है तब मैं अपने शरीर और मन का पूरी तरह से उप्योग कर सकता हूँ अभी ऐसा नहीं है उसमें उलजी रहने के वजह से उनका उप्योग करने में ही डर लगता है उनका उप्योग करने में एक बड़ा डर इस बात का लगा रहता है कि कहीं या चलाना जाए चलाना जाए इन दोनों के बीच थोड़ी दूरी रहे तो हम इस शरीर और इस मन का चाहे जैसे उपयोग कर सकते हैं इस दुनिया में सफल कौन होता है जिस इनसान में इस शरीर और मन का पूरी तरह से उपयोग करने की क्षमता हो उसी को काम्याबे मिलती है यही नहीं अगर हमारे जीवन में दुख आये हैं तो वे कहां से आये हैं दुख शरीर में होता है या मन में होता है किसी और तरह का दुख पता है आपको और किसी भी तरह का दुख जानते हैं आप केवल दो ही तरीके हैं दुखिया तो शरीर में होता है या मन में दुखिया शरीर के जरीए आ सकता है या मन के जरीए आ सकता है अब अगर इस शरीर और हमारे बीच अगर एक दूरी आ जाए अगर इस मन और हमारे बीच एक दूरी आ जाए तो दुख नाम की कोई चीज नहीं होगी हमारे जीवन में जब हमारे अंदर दुखी होने का डर नहीं होता, केवल तभी हम पूरी तरह से अपना जीवन जी सकते हैं. जब तक हमारे अंदर दुखी होने का डर है, तब तक हम अपने जीवन में एक भी कदम पूर्णता के साथ आगे नहीं बढ़ा सकते. हम केवल आधे अधूरे कदम ही उठा रहे हैं पूरे जीवन में आधे अधूरे कदम लेते रहने के कारण जिन्दगी ही आधी अधूरी हो गई है आधी अधूरी जिन्दगी बस यातना ही है यदि आप पूरी तरह से जीवनत रहें तो ये बढ़िया है जान जाने के बाद बढ़िया रहेगा या नहीं? पता नहीं लेकिन आपको आधी जान का बना दें तो ये यातना ही है न? बहुत बड़ी यातना है कि नहीं? अब इनसानों के जीवन में यही सबसे बड़ी तकलीफ है हर चीज में दुख है कोई भी काम पूर्ण रूप से करते नहीं बनता ना हस सकते हैं, ना रो सकते हैं, ना नाच सकते हैं, ना गास सकते हैं कुछ भी करना नहीं आता, तभी तो थेटर में जाकर फिल्म में रजनिकान जो करते हैं उसे देख कर आना पड़ता है अपना जीवन पूरी तरह से जीना हो, तो हमारे अंदर दुख्यों होने का डर नहीं होना चाहिए तब ही हम पूरा कदम उठा सकते हैं पूरा कदम उठाने पर ही इसे पूर्ण जीवन बनाने का अफसर मिलता है सांस उसके अंदर एक विचार मिलाना है विचार उसके साथ जोडना हो तो वह जागरुकता के बिना नहीं हो सकता ये तीनों अगर एक साथ काम करेंगे तो एक तरह की परिस्थिती का निर्मान होगा इस परिस्थिती को इस सत्य को अगर आप पूरे शरीर में फैलाना चाहें तो उसके लिए एक तरीका है आईए इस पर गोर करते हैं अब बुनियादी तोर पर हमें करना यह है कि अंदर आने वाली सांस के साथ एक तरह का विचार जोडना है बाहर जाने वाली सांस के साथ एक और विचार जोडना है कौन सा विचार? सांस अंदर लेते समय, मैं शरीर नहीं हूँ, और सांस छोड़ते समय, मैं मन भी नहीं हूँ, सच है न? सच ही है न? जिसे आप शरीर कहते हैं, वह बाहर से इकठा किया है न? मन में जो कच्रा है, वह भी बाहर से ही जुटाया है न? आपने बाहर से जो इकठा किया है वह आपका हो सकता है लेकिन उसे आप कभी भी मैं नहीं कह सकते इस सत्य को हमें अपनी सांस के साथ जोड लेना है मैं शरीर नहीं हूँ, मैं मन भी नहीं हूँ हमें अपना हाथ हत्यलियों को उपर की ओर करके रखना है आपने शिवा काशी वाले कैलेंडर बहुत जादा देखे हैं मैं कुछ भी कहूं आप ऐसे ही पकड़ेंगे उसकी जरूरत नहीं है हाथ को इस तरह से बिलकुल ढीला रखना है अपनी रीड को जितना हो सके उतना सीधे ही रखना है अगर आप ऐसा नहीं कर पा रहे हैं अगर आपकी रीड रस्सी की तरह हो गई है एकदम कमजोर हो गई है तो ज़रा पीठ खा सहारा लेकर बैठ सकते हैं और पालती लगाकर इस तरह से बैठिए इस तरह बैठ कर हमें अपने सांस के साथ दो विचार जोडने हैं सांस अंदर लेते वक्त मैं शरीर नहीं हूँ सांस बाहर छोड़ते वक्त मैं मन भी नहीं हूँ यह विचार जितना लंबा रहता है सांस लेने में उतना ही समय लगना चाहिए सांस छोड़ने में उतना ही समय लगना चाहिए इस तरह चंद मिनट तक साथ से ग्यारा मिनट तक करना चाहिए आज हम साथ मिनट तक करेंगे साथ मिनट तक यह चलना चाहिए उसके बाद क्या करना है? आ की ध्वनी का साथ बार उच्चारन करना है अब हमारा जमाना ऐसा हो गया है कि एक छोटी सी बात बताएं तो भी उसकी व्याख्या करनी होती है केवल कहने मातर से करने वाले लोग बहुत कम ही है न बाकी लोगों को सब बताना पड़ेगा कि आ किस लिए आ किस लिए करना है मैं पा करूं तो आ इसलिए क्योंकि हमने यूही बिना किसी कारण के आ को पहला अक्षन नहीं बनाया यह बहुत सोच समझ कर किया गया है जिस तरह से हमारा एक भौतिक शरीर है उसी तरह से एक मानसिक शरीर भी है और एक उरजा शरीर भी है इस उजा शरीर में बहत्तर हजार नाडिया है यह बहत्तर हजार नाडिया एक सो चौदह जगों पर मिलकर फिर बंट जाती है इसे एक जंक्शन बॉक्स ही समझ लीजिए सब जगे पिजली प्रवाहित हो रही है जगे जगे पर जंक्शन बॉक्स लगे हुए है इस तरह एक सो चौदह जंक्शन बॉक्स है इन में 112 शरीर के अंदर हैं दो शरीर के बाहर हैं इन 114 जंक्शन बॉक्सों में यह नाडिया मिलकर फिर बंट जाती हैं लेकिन सिर्फ एक जगे ऐसी है, जहां सभी 72,000 नाडियां आकर मिलती हैं और फिर बट जाती हैं. और वह स्थान है हमारी नाभी के जरा सा नीचे, लगभग पौना इंच नीचे, इसे हम योग में मनिपूरक कहते हैं. 114 जंक्षन बॉक्सों को हम चक्र कहते हैं, 114 चक्र हैं, इनमें से यह एक चक्र है, सिर्फ इस मनिपूरक चक्र में 72,000 नाडियां मिलकर फिर बंट जाती हैं. अगर आप आशब्द का उचारण करते हैं, तो आप देखेंगे कि उसके कमपन आपकी नाभी के करीब पौना इंच नीचे शुरू होते हैं, और शरीर में हर तरफ फैल जाते हैं. इसे अनुभव करके देखें, अपनी आखें बंद कीजिए, अपनी रीड को सीधा रखिए, आशब्द का उचारण कीजिए और कमपनों को महसूस कीजिए. अपनी आखें खोलिए, आप देखेंगे कि कमपन आपकी नाभी के पौना इंच नीचे से शुरू होकर पूरे शरीर में फैल रहे हैं, यह एक मातरे ऐसी धुनी है, जो कमपनों को पूरे शरीर में फैला दी है. हम कोई चीज बनाते हैं और उसे पूरे शरीर में पहुँचाने की इच्छा करें, तो हमें उसे इसी स्थान पर ले जाना होगा. जब आप मा की गर्भ में थे, उस समय आपको उनकी सारी शक्ती जो मिली, उसे मूँ में डाला गया था क्या? कहां डाला गया था? नाभी में, है न, वहां पर ऐसी एक शक्ती मौजूद है. वहां मनिपूरक चक्र होने के कारण, वहां जो भी चीज आती है, उसे पूरे शरीर में पहुँचाया जा सकता है. अब हमारे अंदर जो भ्रहम है, यानि दो जने हैं, लेकिन वे एक व्यक्ती की तरहे नाटक कर रहे हैं, इस भ्रहम से बाहर निकलना है, तो सांस के अंदर इस विचार को, इस जागरुकता को मिला देने पर, थोड़े ही दिनों में इसके और उसकी बीच थोड़ी दूरी जाएगी, हाई शरीर चला जाएगा क्या, शरीर कहीं नहीं जाने वाला, आप शरीर का अच्छी तरह उपयोग कर सकते हैं, किसी भी चिंता के बिना शरीर का उपयोग किया जा सकता है, किसी भी चिंता के बिना मन का भी पूरी तरह से उपयोग किया जा सकता है, अंदर आने जैसे मैं कहता जाओं वैसे वैसे आप करते जाएए। उसके बाद जब मैं आ कहूं तब साथ बार आ का उचारन करना है। इस क्रिया का अभ्यास करते समय आप अपने चेहरे को जरा सा उपर करके बैठें। आँखें बंद रहें और आपकी हतेलियां उपर की ओर होूं। आपको बड़ी तीवरिता के साथ ध्यान लगाने की जरूरत नहीं है। बहुं के बीच में फोकस या कॉंसेंट्रेशन करने की जरूरत नहीं है। अपनी आखें बंद करके चेहरा उपर उठा कर बैठें तो ध्यान अपने आप वहां लग जाएगा। इस हद तक हलका ध्य लगा कर हमें यह अभ्यास करना है। जब मैं आ कहूं तो उसके पीछे आपको भी साथ बार आ कहना है। और उसके बाद बस थोड़ी देर आखें बंद करके बैठना है। आखें खोलने का निर्देश मिलने तक आखें बंद किये हुए ऐसे ही बैठना है।